दोस्तों नमस्कार, Mudde Ki Baat में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक ऐसे गंभीर मुद्दे पर चर्चा करेंगे जो राजनीति से लेकर अदालत तक सुर्खियों में छाया हुआ है। यह मुद्दा तब से गरमाया हुआ है जब से पूर्व मंत्री बीजेपी विधायक गणेश नाईक के खिलाफ दीपा चौहान नामक एक परिचित महिला ने कथित रेप का मामला दर्ज कराया है। महिला आयोग के निर्देश पर navi mumbai पुलिस ने बीजेपी विधायक के खिलाफ दो एफआईआर दर्ज किए हैं और यही वजह है कि अग्रिम जमानत के लिए यह मामला थाने सेशन कोर्ट तक पहुंच गया है। जाहिर है अगर बेल नहीं मिलती है तो यह मामला हाई कोर्ट में भी जा सकता है। इस बीच navi mumbai के दिग्गज नेता गणेश नाईक के खिलाफ कार्रवाई की मांग चल रही है। पहले एनसीपी की महिला कार्यकर्ताओं ने डीसीपी कार्यालय पर मोर्चा निकालकर गणेश नाईक की गिरफ्तारी की मांग की थी। अब एनसीपी की एक पूर्व नगर सेविका Divya Gaikwad ने एक नई मांग कर दी है जिससे गणेश नाईक की टेंशन बढ़ गई है। यह मांग महिलाओं की सामाजिक सुरक्षा और उनके सम्मान से जुड़ी हुई। Divya Gaikwad ने सिडको एमडी संजय मुखर्जी को एक खत लिखा है जिसमें उन्होंने तमाम महिलाओं की अपील का हवाला दिया है। पूर्व नगर सेविका की मांग navi mumbai स्पोर्ट एसोसिएशन के टेनिस कॉम्प्लेक्स का नाम बदलने को लेकर है। मांग है कि एनएमएसए के टेनिस कोर्ट से गणेश नाईक का नाम निकालकर वहां किसी स्पोर्ट्स पर्सन, रिटायर्ड सैन्य अधिकारी या महान व्यक्ति का नाम दिया जाना चाहिए। दलील है कि गणेश नाईक के नाम पर आजकल रेपिस्ट का कलंक लग गया है। इससे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और टेनिस कोर्ट के साथ ही खिलाड़ियों की छवि खराब हो रही है। Divya Gaikwad ने एनएमएसए को यह खत नहीं लिखा है क्योंकि वहां खुद गणेश नाईक अध्यक्ष हैं, इसलिए उन्होंने यह खत सिडको एमडी को अंग्रेजी भाषा में लिखा है। उसमें क्या खास बात लिखी गई है, आइए हम अब इस खत को पढ़कर सुनाते हैं। मेरे हाथ में यह Divya Gaikwad का लिखा हुआ वो खत है जिसे सिडको एमडी को भेजा गया और इसके साथ-साथ मुख्यमंत्री, नगर विकास मंत्री और तमाम संबंधित विभागों को भेजकर यह अनुरोध किया गया है कि टेनिस कोर्ट से गणेश नाईक का नाम हटाया जाए। लेकिन इस खत का असल मुद्दा क्या है वो हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। उन्होंने लिखा है कि navi mumbai की तमाम महिलाओं द्वारा प्राप्त अनुरोध के बाद मैं आपके ध्यान में लाना चाहती हूं कि स्थानीय नेता विधायक श्री गणेश नाईक के खिलाफ बलात्कार और आपराधिक धमकी का मामला दर्ज किया गया है। श्री गणेश नाईक के खिलाफ दर्ज मामले के बारे में गहराई में जाए बिना मैं आपसे सेक्टर एक ए वासी में स्थित navi mumbai sports association Ganesh Naik tennis complex का नाम बदलने का अनुरोध करती हूं, क्योंकि गणेश नाईक फिलहाल बलात्कार केस में एक आरोपी हैं। ऐसे में टेनिस कॉम्प्लेक्स पर उनका नाम होने से अकादमी और navi mumbai के नागरिकों को बहुत शर्मिंदगी और बदनामी महसूस हो रही है।
अकादमी में खेलने के लिए हर दिन तमाम महिलाएं और लड़कियां आती हैं। टेनिस के लिए ड्रेस कोड भी एक स्कर्ट है। ऐसे में कई पुरुषों का यह भी आरोप है कि गणेश नाईक यहाँ खिलाड़ियों को प्रोत्साहन करने के बहाने अक्सर आकर बैठते हैं। उनके आने से यहाँ के खिलाड़ी खुद असुरक्षित महसूस करेंगे। Divya Gaikwad ने सुझाव भी दिया है कि फिलहाल इसे रोकने के लिए अकादमी का नाम बदलकर कोई अलग नाम रखने की जरूरत है। उदाहरण के तौर पर स्वतंत्रता सेनानी या किसी सामाजिक कार्यकर्ता या खिलाड़ी अथवा राज्य या देश के किसी रिटायर्ड सर्विस अधिकारी का नाम रख सकते हैं। Divya Gaikwad ने यह भी लिखा है कि एसोसिएशन को ऐसा कुछ करने की जरूरत है जिससे नागरिक सुरक्षित महसूस करें। साथ ही यह संदेश भी जाए कि नवी मुंबई स्पोर्ट एसोसिएशन किसी भी संबंधित व्यक्ति के आपराधिक या अन्यायपूर्ण कृत्य को बर्दाश्त या प्रोत्साहित नहीं करता है। सवाल भी उठाया है कि यदि इस निवेदन के बाद भी कथित रेपिस्ट विधायक श्री गणेश नाईक का नाम अकादमी से नहीं हटाते हैं और उसे बरकरार रखते हैं तो इससे उनके समर्थक यहां आते रहेंगे और महिलाओं और लड़कियों को असुरक्षित महसूस कराते रहेंगे। नवी मुंबई स्पोर्ट्स एसोसिएशन के सह सदस्य के रूप में मैं आपसे इस पर शीघ्र कार्रवाई और नाम फलक हटाने का अनुरोध करती हूं। यही वो खत है और उसका मजमून है जिसे सिडको एमडी को लिखा गया है और तमाम संबंधित विभागों को भी लिखा गया और मुख्यमंत्री को भी खत में संबोधित करते हुए इस पर कार्रवाई की मांग की गई है। यह खत जो मैंने आपको पढ़कर सुनाया, यह वो खत है जो उस गणेश नाईक का नाम निकालने को लेकर है जिसे नवी मुंबई का शिल्पकार कहा जाता है, जिन्हें उनके समर्थक राजा मानते हैं, बैनर लगाते हैं कि राजा का राजपन आजपन उदयपन। लेकिन वही राजा अपनी एक प्रजा की शिकायत पर ऐसा उलझ गया है कि जमानत की गुहार लगा रहा है। बात यहां तक पहुंच गई है कि जिस गणेश नाईक के नाम पर नवी मुंबई की पहचान हुआ करती है, आज उसी नवी मुंबई की वास्तु से उनका नाम निकालने की बात की जा रही है। अब इसे समय का खेल कहें या तकदीर का तकाजा, फिलहाल तो इसका फैसला अदालत और वक्त के हाथ में है, जिसका सभी को इंतजार है। जैसा कि आप यहाँ पर इसका नाम देख सकते हैं और इस नाम को बदलने की मांग की गई है। यहाँ के एनसीपी की पूर्व नगर सेविका Divya Gaikwad ने सिडको एमडी को खत लिखकर शिकायत कर इस टेनिस संकुल का नाम बदलने की मांग की है। उनके निवेदन के अनुसार गणेश नाईक के खिलाफ रेप जैसा संगीन मामला इस वक्त दर्ज हुआ है, कोर्ट में मामला विचाराधीन है। ऐसे में अगर इस टेनिस संकुल पर उनका नाम रहता है तो यहाँ आने वाले खिलाड़ियों के ऊपर उसका असर पड़ेगा, इस पूरे टेनिस कोर्ट और पूरे स्पोर्ट्स की छवि पर उसका असर पड़ेगा। ये पूरा कॉम्प्लेक्स जो है सिडको के अधीन है, इसलिए डिमांड जो है सिडको के पास की गई, क्योंकि सिडको की के अलॉटेड जमीन पर ही स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स का निर्माण हुआ है। अब देखना होगा कि सिडको के उच्चाधिकारी Divya Gaikwad की इस मांग पर कितनी गंभीरता दिखाते हैं और इस टेनिस कोर्ट से गणेश नाईक का नाम बदलने के लिए कौन सा रुख अपनाते हैं।
कैमरामैन रविचंद के साथ मैं Sudhir Sharma, TV one India, Navi Mumbai. Mudde ki Baat में आज बस इतना ही। अगली बार हम फिर किसी नए मुद्दे के साथ दोबारा आपसे रूबरू होंगे। तब तक हमें दीजिए इजाजत, लेकिन आप देखते रहिए खबरों का नया अड्डा TV1 India. नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।